एक घंटे की concentrated पढ़ाई और तीन घंटे की without concentrated पढ़ाई से बहुत अच्छी होती है इसलिए 100 सुनार की और एक लोहार की हमको चलना है एक लोहार की तरफ ताकि आपारी पढ़ाई हो effective और अपनी पढ़ाई को concentrated बनाने के लिए 3S याद रखने है 3S पहला S sufficient sleep अच्छी नींद ले ताकि आपका mind fresh रहे दूसरा S होता है switching between the subject एक subject से बोर और दूसरे पर दूसरे से तीसरे पर तीसरे से चौथे पर जाए टॉपिक को switch करिए ताकि concentration अच्छा रहे और चौथा होता है stay confident confident रहेंगे अच्छी नींद आएगे और अच्छी पढ़ाई होगी अगर किसी टॉपिक में कमजोर भी हो रहे हो तो याद रखो revision with short note, revision with class note and do salt example